Bigg boss 17 घर से बाहर आने के बाद rinku dhawan का भी मानना है कि उनका जो eviction हुआ है वो फेयर तरीके से नहीं हुआ है, यानी कि इनका भी eviction anurag dobhal की तरह अनफेयर हुआ है। और सिर्फ इनका ही नहीं बल्कि neil Bhatt और aishwarya sharma का भी। यस, इस बारे में वो अपने इंस्टाग्राम पे एक स्टोरी पोस्ट की जिसमें वो साफ साफ लिखी है कि 4 unfair eviction of the season, जिसमें वो पहले neil Bhatt का नाम लिए और उनका रीजन दिए कि nominated for entire season by contestants for no reason. यानी कि अगर आप बिग बॉस देख रहे हो तो आपको पता होगा कि neil Bhatt को बिना किसी रीजन के पूरे सीजन के लिए नॉमिनेट कर दिया गया था, जिसकी वजह से वो अगर किसी भी वीक में उनको कम वोट मिलता तो आराम से बाहर जा सकते थे। और इस वीक भी वो नहीं जाते क्योंकि अब डबल eviction रखा गया था, इसी की वजह से उनको जाना पड़ा। दूसरा, वो अपने बारे में यानी कि rinku dhawan के बारे में बात की कि it was her time to live but again she was nominated by cheating and the entire lot of nominated by a single contestant. कि जिनको नहीं पता उनको बता दे कि इस बार rinku dhawan को समर्थ जुरेल यानी कि चिंटू ने नॉमिनेट किया था। और अगर आपने बिग बॉस देखा होगा तो आपको पता होगा कि जो नॉमिनेशन का टास्क रखा गया था उसमें साफ साफ दिख रहा था कि चिंटू से पहले अभिषेक कॉल उठाए थे, बट ईशा मालवीय ने गलत डिसीजन लिया और समर्थ का नाम बता दी, जिसकी वजह से समर्थ rinku dhawan को नॉमिनेट कर दिए और उसके बाद टास्क में गड़बड़ी हो गई, बंदी हो गया। और तीसरा, aishwarya sharma के बारे में भी तो आपको भी पता होगा, यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है कि यहाँ तो पर्सनल ग्रज निकाला, यानी कि यहाँ पे साफ साफ रूल के आधार पे निकालना था, बट यहाँ पे ईशा मालवीय ने अपने पर्सनल ग्रजेस की वजह से anurag dobhal को ना निकाल के aishwarya sharma को निकाल दिया। चौथा, अभी anurag dobhal का eviction, जिसमें पूरा का पूरा प्लान बिग बॉस का ही था। anurag dobhal को घर के कैप्टन एंड बाकी हाउसमेट्स के द्वारा निकाला गया। अब इन्हीं सभी चीजों के बाद नीचे लिखा हुआ था कि फर्स्ट एवर सीजन जहां बीबी ने जो बोला वही किया, unfair and biased, at least fair होने का नाटक तो नहीं किया लाइक लास्ट सीजन। सो इनके इस ओपिनियन से आप लोग एग्री करते हो या नहीं करते हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना।